इल्व एब्रिवन, आएंग्टर मधुदू दबू आज मैं आपको डेली नॉलेज ट्रैक के प्लाटपॉर्म पे ये बताना चाहती हूं कि आप अपना बैली फैट कैसे डिडिउस कर सकते हैं और बैली फैट हमें क्यों आता है, रीजन क्या है उसका और हम उसको कैसे cure कर सकते हैं, कैसे deduce कर सकते हैं जैसे कि हम जानते हैं, कि हमारा अगर sitting time जादा है जैसे कि अगर corporate में जो लोग work करते हैं, तो उनका sitting work जादा होता है चाहे कि वो students हैं, जैसे कि UPSC students जो होते हैं, उनका sitting hours जादा होते हैं study करते हैं, वो क्या करते हैं, खाते हैं, और study करते हैं, तो उनकी physical activity बिलकुल भी नहीं होती है, जिसकी वज़े से उनको belly fat आ जाता है, तो मैं आपको ये बताना चाहूंगी, कि आप अपना belly fat कैसे reduce कर सकते हैं, बट ये उनके लिए हैं, जिनको कोई भी lifestyle disease नहीं है, जैसे कि thyroid and diabetes, या कोई भी health issues नहीं है, तो उनका easily belly fat reduced हो सकता है, उनको कोई इतना hard work करने की ज़रत नहीं है, तो main क्या है, आपको क्या करना है अपने belly fat को reduce करने के लिए, कि morning में जब आप उठते हैं, चाहिए वो आपका कोई भी timing हो, आपको 1 liter, lukewarm water, गरम, गुनगुना पानी पीना पाले pink rock salt आता है, जिसको हम हिंदी में सेंदा नमक भी बोलते हैं, तो आपको क्या करना है, एक लीटर पानी में, गुनगुने पानी में, तीन चुटकी, सेंदा नमक, rock salt डालना है, जिसको फिर आप शेक करके, आपको वो पानी fresh होने से पहले, जब सुबह आप fresh होने जात जिससे कि आपको दीखेगा कि वो थोड़ा सा soft हो रहा है, जो आपका tight belly है, वो थोड़ा थोड़ा आपका soft होने लगेगा, चीक है, एंदेन उसके बाद, जब आप fresh हो जाएंगे, आपका स्टमक अच्छे से clean हो जाएगा, तो आदे से जादा problem आपकी वहीं पर finish हो जाती ह जो यह आपका tonic है, आप कैसे बनाएंगे घर पे, तो आपको क्या करना है, एक friver लेना है, उसमें थोड़ा सा पानी डालना है, उस पानी में आप क्या करेंगे, छोटे-छोटे pieces अद्रग के, डालेंगे, छोटे-छोटे pieces लसन के, गार्लिक के डालेंगे, जिससे और पे, मताब इलकुल धीमी गैस पे आप उसको पकाएंगे, और उसको फिर चान कर, आप उसको पिएंगे, वो भी उसमें क्या कर सकते हैं, आप थोड़ा सा मिनरल सॉल डाल सकते हैं, हिमाले पिंक रॉक सॉल जो होता है, वो आप उसके अंदर डाल सकते हैं, जिससे कि उसका और उसको जब आप सिब भाई सिब पिएंगे, और डेली रोज आप अपना मॉर्निंग में खाली पेट जब उसको पिएंगे, तो उससे क्या होगा, आपका मैटबॉलिजम फास्ट होगा, और जो आपका बैली फैट है, वो आपको रिड्यूस होने में हेल्प करेगा, और सेकेंड तिंग क्या होगा, आपके जो बैली फैट इसको ब्रेकडाउन में हेल्प करेगा, वो रिड्यूस करने में हेल्प करेगा, तो यह टॉनिक आप इसली घर पे बना सकते हैं, इसके लिए आपको कोई भी जादा महनत करने की ज़रुरत नहीं है, इसके बाद आप क्य करेंगे, अपनी डाइट में क्या-क्या लेंगे जिससे कि आपका बैली फैट रिड्यूस हो, तो मैंने आपको पहले प्रीवेस वीडियो में भी बताया है, सुपर फूद्स, वो बहुत इंपोर्टन है, क्योंकि वो फाइबर रिच है, उसको खाने से आपको जल्दी से भ सुपर वाटरमेलन सीट्स, और फ्लेक सीट्स, कद्दू के बीच, अल्सी के बीच, वाटरमेलन सीट्स और सनफलार सीट्स, यह चार सीट्स हैं, जो अपनी डाइट में आप ले सकते हैं, जिससे कि आपको जल्दी से भूख नहीं लगेगी, आपका स्टमक फुल रहेगा, वो फाइबर रिच है, वो आपका weight reduction में भी help करेंगे, और आपके belly fat को reduce करने में भी help करेंगे, प्लस मैंने आपको पहले भी बताया था, कर्ड के साथ, बेसल सीट्स, तुलसी के बीच आते हैं, वो आप अगर अपनी कर्ड के साथ लेंगे, जैसे कि मैं आपको बताती वो आप कैसे ले सकते हैं, एक आपका जो 1 teaspoon बेसल सीट्स हैं, आप उनको 100 ml जो water है, उसमें थोड़ी देड के लिए भीगोएंगे, दस मिनिट के लिए, तो वो अपनी साइज में बड़े हो जाएंगे, तो उनको अगर आप दही में मिला के खाते हैं, तो वो आपके belly fat को reduce करने में help करेंगे, आपके stomach digestion को improve करेंगे, जिससे कि आपका belly fat reduce होने में आपको मदद मिलेगी, प्लैस मैं आपसे यही कहना चाहूंगी, कि आप 5 बजे से पहले, जितनी carbs लेना चाहते हैं, मैं तो वैसे बोलूँगी कि less carbs लें, क्योंकि वो आपको weight reduction में, वेट gain में help करती हैं, तो इसलिए अगर आप less carbs लेते हैं, वो भी 5 बजे से पहले लेते हैं, तो आप रात को, मतलब 5 बजे के बाद carbs ना ले अपनी डाइट में, तो automatically आपकी जो belly fat है वो reduce होने लगेगा, प्लस जो रात को, मैं अगर आप veg है, vegetarian है, तो आप salad, soups में घी डालके, देसी घी ग जिसे की थोड़ा stomach आपका फुल रहे, प्लस जो non-vegetarian है, तो वो क्या कर सकते हैं, non-veg लें, उसके साथ one plate भरके salad लें, तो उससे क्या होगा, कि salad fiber rich है, और जो non-veg है वो protein rich है, तो वो अपनी डाइट में जब आप लेंगे, तो automatically आपको constipation की problem नहीं होगी, क्योंकि आप protein rich diet ले रहे हैं रात को, तो fiber rich diet बहुत important है, तो salad अगर आप plate भरके लेंगे, तो वो आपको अपनी राइट में ज़रूर इंक्लिवड करना चाहिए, जिसे की morning में आपको constipation की problem नहीं, अगर आप ये pattern of diet follow करते है, तो automatically आपका belly fat भी reduce होगा, और आप shape में आएंगे, और ज अगर आपको टॉनिक लेते हैं, गरम-गरम, मतब warm, तो उससे आपका belly fat reduce होगा, प्लस आपका metabolism fast होगा, तो अगर आप ये pattern of diet follow करते हैं, तो आप देखिए आपकी बोडी में क्या results आएंगे, और आपको जल्दी से जल्द results मेलेंगे, वन बंत में आपको visible results मिल जाएंगे, थैंक ये सो मच